सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने YouTube channel education for CBSE को और बेल आइकन को दबाइए ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। तो आ गए हैं आप तो प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं क्लास एट्थ का चैप्टर नंबर सेवन, जिसका नाम है क्या निराश हुआ जाए। ये वसंत भाग का चैप्टर नंबर सेवन है। देखिए, ये जो पूरी स्टोरी है इसमें हमसे लेखक ये कहना चाहते हैं कि आजकल के जो समाचार पत्र हैं उसमें चोरी डकैती के कितनी ज़्यादा जो खबरें हैं वो आती हैं, तो उन्हें ऐसा लगता है, यानी लेखक को ऐसा प्रतीत होता है कि काफ़ी ज़्यादा समाज में क्या है, बुराइयां हैं। फिर ये दो हम हमें दो एग्जाम्पल देते हैं और उसके माध्यम से ये समझाते हैं कि समाज में अभी भी अच्छाइयाँ जगी हुई हैं। तो चलिए आइए इन्हें हम पढ़ते हैं और समझते हैं कि कैसे ये हमें ये समझाते हैं। तो बहुत ही ध्यान से देखिएगा और पूरा वीडियो को देखिएगा। देखिए यहाँ पे जो लेखक है वो हमसे बताते हैं कि समाचार पत्रों में जो ठगी होती है, डकैती होती है, चोरी होती है, तस्करी होती है और जो भ्रष्टाचार की खबर होते हैं वो एकदम समाचार से क्या होते हैं, भरे होते हैं पूरी तरह से। यानी कि पूरे संपूर्ण समाचार में हमारे सामने खाली यही सब खबरें आती हैं। तो यहाँ पे लेखक जो होते हैं ये बहुत ही ज़्यादा निराश हो जाते हैं। इन्हें अब ऐसा प्रतीत होने लगता है कि लगता है अब सारी दुनिया में अच्छाई बची ही नहीं है, खाली अब हर जगह चोरी होती है, डकैती होती है, कहीं किसी की हत्या की कर दी जाती है, कहीं किसी का मर्डर कर दिया जाता है। तो एक तरह से अब पूरे संपूर्ण संसार में लगता है घोर कलयुग आ चुका है, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बुराइयाँ हो रही हैं। और इसी के बारे में ये ये भी कहते हैं कि अब आदमी एक दूसरे को खाली लूटने में झपटने में लगा हुआ है, कोई भी आजकल सत्य का मार्ग मतलब कि अपनाता नहीं है और हर आदमी एक दूसरे को अलग ही दृष्टि से देखता है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे हमें ये भी समझाते हैं कि यदि किसी के घर में आग लग गई और यदि दूसरा व्यक्ति उसे उसके घर में जा रहा है उसे बचाने के लिए ताकि वो कुछ उसकी मदद कर सके, तो भी यहाँ पे लोग क्या कहते हैं कि अच्छा लगता है वो जा जा रहा है उसके घर में कि कोई भी खजाना हो जो उसे मिल जाए। तो इस प्रकार का जो भावना है वो लोगों के अंदर अब जाग चुकी है। तो ये सब जो चीज़ें होती हैं ये लेखक यहाँ पे क्या कर रहे होते हैं, सोचते हैं और सोचते हैं कि आजकल समाज में कितनी ज़्यादा बुराइयाँ हैं। इसके बाद क्या होता है, इसके बाद लेखक अपनी मतलब कि अपने लेख में दूसरी टाइप में आते हैं, मतलब दूसरी चरण में आते हैं आप लोग कह सकते हैं। तो यहाँ पे ये दूसरे चरण में ये कहते हैं कि इन्हें याद आता है कि एक बार रेलवे स्टेशन में जब ये टिकट लेने गए थे तो दस रुपए के बजाय ये सौ रुपए का नोट दे दिए थे टिकट कंडक्टर को, यानी कि वहाँ जो टिकट बाबू रहते हैं उन्हें सौ रुपए का नोट दे देते हैं। तो उसके बाद फिर ये जल्दबाजी में आकर के बैठ जाते हैं।
फिर जो टिकट का बाबू होता है वो आ करके इन्हें वापस यानी फिर से कितने रुपए दे देता है, नब्बे रुपए वापस लौटा देता है और कहता है कि आपसे ये भूल हो गई थी। फिर दे करके उसके चेहरे पे संतुष्टि की भावना थी, यानी कि वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा फील कर रहा था, प्रसन्न फील कर रहा था। तो ओवरऑल यदि हम लोग देखें तो ये इसके माध्यम से हमें ये दिखाना चाहते हैं कि अभी भी बुराई ख़त्म नहीं हुई, अच्छाई अभी भी है। अब यदि बुराई होती, अब यदि हर एक आदमी दूसरे आदमी का हड़पने के चक्कर में रहता, तब शायद ही वो उन्हें नब्बे रुपये लौटाता। तब के ज़माने में नब्बे रुपये बहुत था। तो यहाँ पे होता क्या है कि जब ये नब्बे रुपये दे देते हैं तब उसके अंदर जो संतुष्टि की भावना थी वो ये दिखाती थी कि वो सचमुच एक ईमानदार व्यक्ति है और वो दूसरों की मदद करना चाहता है। अब ये हमारे सामने एक और एग्जाम्पल लाते हैं जिसमें वे ये बताते हैं कि एक बार होता क्या है, जो बस बस होती है इसमें ये लोग ट्रैवल कर रहे होते हैं। जब ये लोग बस में जा रहे होते हैं तो अचानक बस क्या होती है, ख़राब हो जाती है। अब जैसे ही बस ख़राब हो जाती है तो बस का जो ड्राइवर होता है वो तुरंत साइकिल उठाता है और साइकिल से क्या कर, कहाँ चला जाता है, मतलब भाग जाता है। जब ये साइकिल भाग जाता है तो जो बस में के लोग हैं वो बहुत ही ज़्यादा क्रोधित हो जाते हैं और कंडक्टर को पकड़ लेते हैं। फिर वे लोग कंडक्टर को मारने के लिए और उसके साथ दुर्व्यवहार करने के लिए जाते हैं। वे लोग सोचते हैं लगता है ये इंसान जो है ये हमें लुटवाने के चक्कर में है और इसीलिए इसने जंगल में जानबूझ के बस को ख़राब कर दिया है। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये जा रहा है बस का ड्राइवर और लोग अब इसे पकड़ रहे हैं, ठीक। तो यहाँ पे ये लोग ये सोचते हैं कि जानबूझ के बस ख़राब कर दी गई है, अब डाकू और चोरों द्वारा लुटवा दिया जाएगा बस को और बदले में ये लोग भी कुछ ले लेंगे। इसी सोच के, इसी मतलब कि ये ये बात सोच करके यहाँ पे ये लोग क्या करते हैं, जो कंडक्टर होता है उसे मारने के लिए भी दौड़ते हैं। फिर सभी लोग जब कंडक्टर को पकड़ लेते हैं, उसे मारने के लिए जाते हैं, तो कंडक्टर सभी से मदद पुकारता है कि कोई मेरी मदद करो, हमारा ये मकसद नहीं है, हम आपको बचाना चाहते हैं, मैंने ज़बरदस्ती मतलब मैंने जानबूझ के बस को ख़राब नहीं किया है। तो वो अपनी सफाई में गवाही देता है। तो उसके बाद क्या होता है कि ये लोग जब इसे मारते हैं तो किसी प्रकार से जो यहाँ पे लेखक होते हैं वो इन्हें छुड़ा देते हैं, किसे, दो ड्राइवर होता है। फिर उसके बाद फिर उसके बाद प्यारे बच्चों, लेखक को भी तो भय था ही कि कहीं सचमुच ना बस उस लुटवा दे, पर इन्हें थोड़ा मोड़ा विश्वास भी यहाँ पे था। तो इनका विश्वास अब सत्य में बदल जाता है। क्यों? क्योंकि जो ड्राइवर रहता है वो जाता है और बस स्टेशन से नई बस उठा के लाता है और कहता है सभी लोग इस बस में बैठ जाइए, ये बस ये जगह बहुत ही खतरे वाली है, इसलिए मैं तुरंत ही गया और मैंने बिना देर किए हुए दूसरी बस उठा लाई। तो इसे देख करके लेखक हमें एक और तरीके समझाना चाहते हैं कि किस प्रकार से वो जो कंडक्टर था उसकी कोई गलती नहीं थी। ड्राइवर जो था वो दूसरों की मदद करना चाहता था, पर लोग जो थे वो उसके गलत मतलब की सोच की वजह से, उनकी जो भावना थी वो गलत थी, इसी वजह से वे लोग उसे मारने जा रहे थे। अब लेखक ने तो उन्हें बचा ही लिया। तो इस प्रकार से लेखक हमें ये दिखाना चाहते हैं कि आज भी समाज में बुराइयाँ नहीं है, समाज में आज भी अच्छे लोग हैं, आज भी ईमानदार लोग हैं, आज भी ऐसे लोग हैं जो सत्य का पालन करते हैं। तो ओवरऑल इस पूरी कहानी में हमसे यही बताना चाहते हैं कि हमें निराश नहीं होना चाहिए, और वो अंत में लिखते भी हैं क्या निराश हुआ जाए, इसी वजह से इसका टाइटल ये है। तो अब हमें इस कहानी से मतलब ये जो पूरा स्टोरी है इससे हमें क्या शिक्षा मिलती है, इसे हमें ये देखने को मिलता है कि समाज में जो मतलब जो समाचार पत्र होते हैं उनमें खाली बुराई भरी होती है। पहली बात, उन लोगों को ऐसा नहीं करना चाहिए, उन लोगों को कम से कम अच्छाइयाँ भी उसमें रखनी चाहिए अपने समाचार पत्र में। दूसरी बात, हमारे समाज में अभी भी अच्छे लोगों की संख्या बहुत ही ज़्यादा है। सो यदि आप लोग यहाँ तक आ चुके हैं प्यारे बच्चों, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये बिल्कुल ही फ्री होता है, इसमें आपका कोई भी कॉस्ट लगने वाला नहीं है, तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मुझे उम्मीद अब तक आप लोग कर दिए होंगे, यदि नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। सो थैंक यू, जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं अगले वीडियो में।